नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है इंडिया न्यूज में। मैं हूं आपके साथ कशिश पांडे। फिल्मी गलियारों में इन दिनों डायरेक्टर सुदिप्तो सेन की हालिया release film the Kerala story की काफी ज्यादा चर्चा हो रही है। जी हां, फिल्म में किए जा रहे सभी दावों को लेकर विवाद हो रहा है। फिल्म पर रोक लगाने की भी मांग उठ रही है। इन सबके बीच दिग्गज एक्ट्रेस शबाना आजमी इस फिल्म के सपोर्ट में नजर आई हैं। उन्होंने ट्वीट कर फिल्म का समर्थन किया, जिस पर कंगना रनौत का रिएक्शन जो है वो सामने आ गया है। जी हां, अपने ट्वीट में शबाना आजमी ने कहा कि जो लोग द केरल स्टोरी को बैन करने की मांग कर रहे हैं वो उतने ही गलत हैं जितना Aamir Khan की फिल्म यानी कि Laal Singh Chaddha को बैन करने की मांग करने वाले थे। उन्होंने ये भी कहा है कि जब film central board of film certification से पास हो चुकी है तो किसी को भी कॉन्स्टिट्यूशन अथॉरिटी बनाने का अधिकार नहीं है। अब शबाना आजमी के इस ट्वीट का जवाब देते हुए कंगना रनौत ने भी ट्वीट किया है। कंगना ने शबाना आजमी के इस बात को सही ठहराया है, लेकिन शबाना ने जो Aamir Khan की फिल्म Laal Singh Chaddha का जिक्र किया है उसे कंगना ने फैक्ट की गलती बताई है। कंगना ने शबाना आजमी के ट्वीट पर कहा कि आपका पॉइंट सही है, लेकिन किसी ने भी Laal Singh Chaddha के बैन की मांग नहीं की थी। लोग कई कारणों से उस फिल्म को नहीं देखना चाहते थे और सबसे बड़ी वजह थी फिल्म की रीमेक होना। बहरहाल रिलीज से पहले ही भले ही द केरल स्टोरी कितनी भी विवादों का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन थिएटर में फिल्म को जबरदस्त रिस्पॉन्स मिल रहा है। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर अच्छा परफॉर्म भी कर रही है। पहले दिन फिल्म ने 8 करोड़ से ज्यादा की कमाई की थी, वहीं 3 दिनों में अब तक फिल्म ने 35 करोड़ की कमाई पार कर ली है। तो इसी तरह की तमाम खबरों के लिए जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के साथ।